हाय फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ अंडा करी और इसके लिए मैंने पैन में तेल लिया है, उसमें थोड़ा सा ज़ीरा डाल के उसे अच्छे से क्रैकल होने के छोड़ दिया है और इसमें डाले मैंने अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट। इसे अच्छे से पका लें और पकने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर और इसको कच्चा ना रखें, कच्चे का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा ब्राउन कर रहे हैं। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटर। आप तो चाहे इसमें टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं। एक्चुअली मेरी लाइट चली गई थी, इसलिए मुझे टमाटर कट करके डालने पड़े थे। और इसको अच्छे से पकने के बाद जब ये थोड़ा थोड़ा पानी छोड़ने लगे, गलने लगे, मैं इसमें कर रही हूँ मसाले ऐड और मसाले में डाल रही हूँ मैं इसमें नमक, धनिया, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा पानी डाला है ताकि ये मसाला जले नहीं और सूखा सूखा नहीं रहे और ये पकने लगे। और जैसे जैसे मिक्स होता रहेगा ये थोड़ा सा टाइट गाढ़ा पेस्ट बनेगा। अब मैं इसमें फिर से थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि टमाटर भी अच्छे से पक जाए और इसकी प्योरी तैयार हो जाए। और ये पकने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें पानी डाल सकते हैं जितने आपको इसमें ग्रेवी चाहिए, जितनी इसकी करी चाहिए उतना आप इसमें पानी ऐड कर लें और इसमें अच्छे से बॉयल आ जाए। तो इसको धीमी आंच पर इसको पकने के लिए छोड़ दें ताकि अच्छे से इसका फ्लेवर निकल के आएगा। उसके बाद मैंने अंडे बॉईल कर लिए थे। अब मैं इसको थोड़ा सा छील लूँ, छील रही हूँ और फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस अंडे में किस तरह इनको डालूँगी और क्या मैं इसका करने वाली हूँ। और यहाँ मैंने पाँच अंडे लिए हैं। एक्चुअली मैं यूज़ करने वाली चार हूँ। एक अंडा मैंने अपने बेबी के लिए लिया है जो मैं सब्ज़ी में नहीं डालूँगी। और फिर इसको अच्छी तरह से छील के उसको साफ़ करके कहीं भी छिलका लगा नहीं रहना चाहिए, वो एक्चुअली मुँह के अंदर आ जाता है। और यहाँ मैंने अंडे पूरी तरह छील के और इसको साफ़ कर लिया है। अब मैं इसको बीच में से कट कर रही हूँ। इसको अच्छे से कट करके मैंने पैन में तेल डाल लिया, इसको गर्म करके अब मैं इसको पूरी तरह फैला लूँगी चारों तरफ और इसको थोड़ा थोड़ा पका लेंगे। पूरा नहीं पकाना, थोड़ा थोड़ा ब्राउनिश इसका कलर होना चाहिए। और फिर इसको पकाने के बाद मैं ग्रेवी में डालूँगी जो मेरी दूसरी तरफ गैस पे पक रही है, उसको गैस को मैंने बंद नहीं किया है, अंडा मेरा हो चुका है। और यहाँ मैं इसको ग्रेवी में इसको इसको पलट के तब मैं इसको ग्रेवी में डालूँगी, वरना इसका योग निकल के बाहर आ जाएगा। और धीरे धीरे मैं इसको धीमी आंच पर जब तक आप चाहते हो आपको जैसी ग्रेवी चाहिए तब तक इसको धीमी आंच पे पकाइए और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। जैसे जैसे आप इसको पकाते जाएंगे अंडे का फ्लेवर सब्ज़ी के अंदर आ जाएगा। यहाँ मेरी सब्ज़ी एकदम रेडी हो चुकी है। यहाँ मैं इसको चपाती के साथ सर्व कर रही हूँ। देखने में बहुत ही टेस्टी थी, खाने में भी।